क्या आपको पता है आपकी कीमत क्या है? आगे के शब्दों के लिए मैं थोड़ी माफ़ी चाहूँगा। क्या आपको पता है आप कितने में बिकाऊ हैं? आपको कितने में ख़रीदा जा सकता है? नहीं। चलिए आज हम इसी टॉपिक पे बात करते हैं और आप इस वीडियो के अंत में जानेंगे कि आपकी कीमत क्या है। क्या आपने स्वयं को पहचाना है? नमस्कार, मैं हूं doctor Sunil Bhardwaj, assistant professor in yoga. आज के इस व्याख्यान की जो शुरुआत है मैं कुछ समय पहले से करना चाहूँगा। कुछ समय पहले मैं स्पोकन इंस्टीट्यूट चलाता था और वहाँ पर मेरे पास बच्चे आते थे इंग्लिश सीखने के लिए। अब जब किसी एक लैंग्वेज को हम सिखाते हैं तो दूसरी को कुछ दिनों के लिए बंद करना पड़ता है, तो वहाँ पर हिंदी को बंद करवाया जाता था। ध्यान रखिए, मैं वहाँ सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज को सिखाता था, अंग्रेज़ पैदा नहीं करता था। तो कुछ दिनों के लिए हिंदी लैंग्वेज को बंद करता था ताकि वो इंग्लिश पे उनकी पकड़ हो जाए, लैंग्वेज को वो सीख पाएँ। तो जैसे ही हिंदी को बंद करता था तो हिंदी बोलने के ऊपर फ़ाइन होता था और पाँच रुपये फ़ाइन होता था कि कोई भी बच्चा इंस्टीट्यूट में या इंस्टीट्यूट के आसपास में हिंदी बोलता है तो उसको पाँच रुपये पे करने पड़ेंगे। You have to pay five rupees if you speak Hindi near surrounding. तो इस प्रकार का रूल मैंने वहाँ बना रखा था। तो उसमें कुछ बच्चे ईमानदारी से पालन भी करते थे, कुछ कर नहीं पाते थे। तो वहाँ पर मैं उनको एक ही लाइन बोलता था, आप अपनी कीमत को पहचानें। जो बच्चा पाँच रुपए के लिए झूठ बोलता है उसकी कीमत पाँच रुपए से भी कम है। जब ये लाइन बच्चे सुनते थे कि क्या मेरी कीमत पाँच रुपए से भी कम है, मैंने पाँच रुपए के लिए झूठ बोल दिया, जबकि मैं यहाँ हिंदी बोल रहा था और मैंने सर को कहा कि मैंने नहीं बोली। तो वो जो बच्चे हैं एक दो दिन के बाद उनके साथ इस प्रकार से होता था कि अगर वो घर पे भी हिंदी बोली है तो बोलते sir I spoke Hindi at home, I will pay ten rupees. यानी कि उनको अपनी कीमत का एहसास करवाना कि आपकी वास्तव में कीमत क्या है। क्या मैं, मेरी कीमत पाँच रुपये से भी कम है, मैं पाँच रुपये के लिए झूठ बोलता हूँ। तो ऐसे ही हमें अपनी कीमत को आंकना है कि हमारी कीमत कहाँ क्या है, मैं कितने रुपए के लिए झूठ बोलता हूँ, कितने रुपए में मैं बिक सकता हूँ या कितने रुपए में लोग मेरे को खरीद सकते हैं। अगर आपने अपनी कीमत को पहचान लिया ना तो दुनिया की कोई भी ताकत आपको खरीद नहीं सकती है। और जिन जिन व्यक्तियों ने अपनी ताकत को पहचान लिया है तो संसार आज उनके पीछे चलता है।
राजा बलि का नाम आपने सभी ने सुना होगा। राजा बलि यज्ञ कर रहे थे और भगवान जो विष्णु थे वामन का रूप धर के उनके वहाँ पर पहुँचे और उन्होंने तीन गज ज़मीन राजा बलि से मांगी। तो राजा बलि जैसे ही उनको वचन देने जा रहे थे, उनको ज़मीन देने जा रहे थे, तो जो उनके गुरु शुक्राचार्य जी थे उन्होंने मना कर दिया, भाई आप इनको मत दो, ये विष्णु भगवान है और ये वामन का रूप लेके यहाँ पे आए हैं। तो राजा बलि ने कहा, नहीं, ये मेरे द्वार पे आया है, भिक्षा लेने के लिए आया है और मैं कभी भी किसी भिक्षुक को खाली हाथ नहीं लौटाता। तो ये उनके वचन थे, उनको पता होते हुए भी उन्होंने तीन गज ज़मीन उनको दी। और फिर आपको पता है कि जो वामन रूप में भगवान विष्णु आए थे, उन्होंने तीनों लोकों को माप लिया था। तो अगर वो तीन गज ज़मीन नहीं देते तो क्या संसार उनको जान पाता? नहीं। वो अपने जो वचन था, उन्होंने अपनी कीमत को जाना कि मेरे, मेरी कीमत क्या है, मेरे वचन की कीमत क्या है। इसीलिए पूरा जो संसार है आज उनकी कीमत को जानता है, उनके वचनों की कीमत को जानता है। ऐसे ही मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम जी हुए हैं, जिन्होंने पिताजी के वचन को रखने के लिए चौदह वर्ष का वनवास स्वीकार किया और उन्होंने अपनी मर्यादा का पालन किया। इसीलिए पूरा संसार आज उनको पूजता है। श्री लाल बहादुर शास्त्री, भारत के दूसरे प्रधानमंत्री, अपनी ईमानदारी के लिए प्रसिद्ध हैं। ऐसी एक घटना उनके जीवन में घटी जिसके कारण से लोग उनको पूजते हैं आज। जब लाल बहादुर शास्त्री जी प्रधानमंत्री थे तो उनके बच्चों की इच्छा हुई एक बार कि लग्जरी गाड़ी में घूमा जाए। सबकी इच्छा हो सकती है, जब किसी के पिताजी प्रधानमंत्री हों तो क्यों न घूमा जाए। तो शास्त्री जी घर पे नहीं थे, तो पीछे से जो बच्चों ने कहा ड्राइवर को कि हमें घुमाने ले चलो, तो बाद में जब शाम को शास्त्री जी को पता चला कि बच्चे ऐसे ऐसे घूम के आए हैं, तो उन्होंने पूछा ड्राइवर से कि गाड़ी कितने किलोमीटर चली है। उन्होंने कहा कि जी इतने किलोमीटर गाड़ी चली है। ठीक है। उन्होंने अपनी पत्नी को बुलाया, पत्नी का नाम ललिता था। उन्होंने कहा कि ललिता देवी, बच्चे सरकारी खर्चे पर घूम के आए हैं, ये कोई पर्सनल प्रॉपर्टी नहीं है, आप मेरी सैलरी से इतने रुपए राजकोष में जमा करवा देना। तो ऐसे थे प्रधानमंत्री हमारे लाल बहादुर शास्त्री, जिन्होंने अपनी कीमत को जाना। तो जो व्यक्ति अपनी कीमत को जान लेता है, संसार की कोई भी ताकत उसको खरीद नहीं सकती है। तो हम सभी भी अपनी कीमत को जानें, हमारी कीमत क्या है, हमारी वैल्यू क्या है, हमारे शब्दों की वैल्यू क्या है, क्या हम बिकाऊ हैं, कितने में बिकाऊ हैं, आपको कौन खरीद सकता है या नहीं खरीद सकता, ये सब अब आपके ऊपर है। आप अपनी कीमत का स्वयं निर्धारण करें।